हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए संडे स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ क्योंकि संडे आने वाला है तो संडे को कुछ ने कुछ स्पेशल बनता ही है तो आज की रेसिपी हमारी है खोया पनीर और पंजाबी कुल्चा जो की बिना इस्ट के बनेगा और वो भी तवे पे तो चलिए फटा फट बनाना शुरू करते हैं इसे तो सबसे पहले हम कुल्चे का आटा लगाएंगे उसके लिए मैंने मैदा ले लिया है यह मैं तीन लोगों के हिसाब से बना रही हूँ आप अपने हिसाब से ले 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 इसमें मैंने जरा सा नमक डाल लिया है और जो मैंने पनीर बनाई थी ना उसी पनीर का पानी मैंने बचा के रख लिया है उसी में हम यह मैदा बूतेंगे तो मैंने इसमें दो टेबल स्पून ओल डाल लिया, आप चाहें तो गी डाल लें इसमें, और अच्छे से ओल को पूरे में मिक्स कर लेंगे, अब ये पनीर वाला जो पानी बचा के रखा था ना, इसी पानी से हम इसको अच्छे से सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे, और मसल म हम इसको गी लगाके एकदम स्मूथ कर लेंगे, और अब हम इसको ऐसे हतली की मदद से फैलाएंगे, अभी बेल ना नहीं है, अभी बस ऐसे ही रफली फैला लेना, इससे अच्छे से, ये देखिए जैसे मैं फैला रही हूं, ये मैंने इसको रप्टेंगल शेप दे दिया है, ये देखिए, और इकवली फैला है, अब इसके उपर फिर से हम घी लगाएंगे, घी ज्यादा ही लगाएं, आप चाहे तो बटर लगालें गी की जगे पे, और अच्छे से इस पे फैला लेंगे पूरे पे, अब इस पे सुखा मैदा लगाएंगे, और हम इसको जैसे ह आदा पार्ट उसके उपर डालेंगे, फिर से इसको प्रेस करेंगे, और ऐसे ही साइड वाला पार्ट भी एक के उपर एक डालेंगे, पहले घी डालेंगे, उसके सुखा मैदा डालेंगे, और साइड वाले पार्ट को भी दोनों को एक के उपर एक डाल के पॉकेट बना ल में इसको 15-20 मिनिट के लिए रखूंगी तब तक हम आगे की तैयरी करते हैं तो खोया पनीर बनाने के लिए खोया हम घर पी बना रहे हैं उसके लिए मैंने एक डाबल स्पून मिल्क पाउडर ले लिया यह इसकिम्ड मिल्क है यह ध्यान रखे डैरी वाइटनर नहीं है और थोड़ा थोड़ा करके हम वन फोर्थ कटोरी दूद डाल लेंगे और जिस पैन में आप बना रहे हो न वो भारी तले का पैन ले अभी मैंने पैन को गैस पे रखा नहीं है अभी इसको हम काउंटर टॉप पे मिक्स करेंगे और दूद रूम टेंपरेचर का होना चीए यह ध्यान रखें वरना दूद पाउडर में लंश बन जाएंगे तो यह देखें इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम एक टीए स्पून घी डाल लेंगे अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके बिल्कुल लो फ्लेम पे रखेंगे यह देखें सारा मिक्स हो गया है तो अभी मैं इसको गैस पे रख लेती हूं यह देखें बिल्कुल लो फ्लेम पे रखना है हमें इसे और लगातार चलाते रहना है जब तक कि यह खोया फॉर्म में नहीं आ जाता मतला मावे जैसा नहीं बन जाता आप देखेंगे एक मिनिट के अंदर अंदर ही यह मावा बनके तयार हो जाएगा मैं सबजी कम बना रही हूं इसलिए मैंने यह मावा भी कम ही बनाया है यह देखिए यह बहुत जल्दी खोया बन चुका है तो बस फ्लेम को आफ कर लेंगे और उसे ठंडा होने रख देंगे अब मैंने दो टमाटर ले लिए एक प्याज ले लिए तोड़े से काजू ले लिए और एक इंच अद्र का टुकडा ले लिए इसको मैंने पैन में डाल लिए और सारे मैंने डाइसे में कट किया है अब इसमें मैंने यह सब डूप जाए बस इतना पानी डाला है और स्वाध अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे नमक हम आगे भी काम लेंगे तो उसी हिसाब से डालें अभी हम इसको बॉल दिला लेंगे बॉल इतना दिलाना है कि टमाटर एकदम मैशी हो जाए यानि उनके छिलके निकलने लग जाए तो अभी इसको ठंडा करके हम मिक्सी जार में डालके इसका फाइन सा पेष्ट बना लेंगे और फिर के पैन में मैंने एक बड़ा चमच औा ने लिया है उसमें हिंग जीरा रहा का तड़का देदिया और मीडियम फ्लेम पे हमने जो भी पिस्ट टैयार किया वू एडिया लेंगे हम पलेम को मीडियम रखेंगे जब तक कि यह all separate नहीं करने लगें इसी के साथ मैं इसमें कसूरी मेथी डाल लूँगी अब all separate होने तक पका लेंगे इसे तो ही देखिए all separate होने लगा है इस वक्त हम इसमें हमारा तयार की आवाखोया डाल लेंगे तो friends अगर आपको recipe पसंद आ रही हो जो मैंने cut करके रखी थी dices में और उसको लगातार चलाते हुए दो मिनिट तक पका लेंगे और आखिर में हम इसमें गरम मसाला डाल लेंगे तो यह हमारी सबची तो तयार है अब हम कुल्चे की तयारी करते हैं तो इसको मैंने 15 मिनिट बार डो को फ्रिज में से निकाल लिया है अब हम इसे वापिस ऐसे हतेली की मदद से प्रेज करेंगे और थोड़ा मोटा ही रखेंगे यहाँ वीडियो में देख सकते हैं कितना मोटा रखा है मैंने और इसको हम cut कर लेंगे इसके मैंने 3 पार्ट cut कियें और अभी मैं आपको इसकी layers दिखाती हूँ कितनी अच्छी layers बनी है इसमें यह देखिए कितनी धेर सारी layers बनी है तो 3 भाग को भी हम वापिस 4 भाग में cut कर लेंगे separately तो यह देखिए यह में एक एक कुल्चे का मिल जाएगा पार्ट और यह आप layers देख सकते हैं इनकी तो अभी हम इसको हत्यली की मदद से प्रेस करेंगे एक भाग को जो चार भाग हमने cut किये ना उनमें से एक भाग को और हलका सा मोटा बेल लेंगे हम इसे फिर इस पे हम पानी लगाएंगे एक भाग पे तो जो हिसा पानी लगावाए ना उसको हम गरम गरम तवे पे डाल लेंगे तवा एकदम गरम होना चीए यह ध्यान रखें और इसको डालने के बाद फलेम को मीडियum कर लें और मीडियum फलेम पे तवेको पलड़के हम इसको दोनों तरफ से सेक लेंगे तवेको गुमाते हुए चारों तरफ से जैला इसे तो तीन भाग में से एक भाग से हमें चार उनकाल मिलेंगे तो यह देखिए कितना अच्छा सिग गया हमारा कुल्चा और कितना अच्छा फूला है बिना हिष्ट के भी तो अभी हम इसको सर्व कर लेंगे सर्व करते समय हम इसके उपर बटर या घी लगा लेंगे डेड़ सारा यह देखिए मैं आपको एकटा करके भी दिखाती हूँ यह कितना कुरकुरा बना है और एक दम लेड़दार बना है यह देखिए तो हम सबजी के साथ सर्व कर लेते हैं इसे तो बस अब यह हमारा इजी वे में पंजाबी कुल्चा और खोया पनीर की सबजी तयार है तो फ्रेंड्स आपको यह रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें और आप भी ऐसे इजी वे में खोया पनीर और पंजाबी कुल्चा गर पे बनाएं और संडे को हेल्दी रहते हुए इंजोई करें थैंक यू